MetabolismoTV में आपका स्वागत है, आपका सही जानकारी का स्रोत मेटाबॉलिज्म और स्वास्थ्य के बारे में। एक ऐंठन जो आपको पतला होने नहीं देती। मैं Frank Suarez हूं, मोटापा और चयापचय में विशेषज्ञ। ठीक है, ये देखा गया है कि अधिक वजन वाले लोगों में, मधुमेह से पीड़ित व्यक्तियों में और यहाँ तक कि जिन लोगों का वजन अधिक नहीं है उनमें भी ऐंठन होना काफ़ी आम बात है। मैं विशेष रूप से सबसे अधिक उन रात्रि क्रैम्प्स की बात कर रहा हूं जो वास्तव में बहुत ही दर्दनाक होते हैं, जो बटाटा में होते हैं। वहाँ अन्य देशों में उसे बटाटा कहते हैं, आह पिंडली, लेकिन यहाँ प्यूर्टो रिको में हम इसे बटाटा कहते हैं। ये पिंडली है, क्षमा करें, जॉर्ज ने मुझे सही किया। अच्छा, जब आपको उनमें से एक ऐसी ऐंठन होती है जो भयानक रूप से दर्दनाक होती है, जिससे आप फर्श पर भी खड़े नहीं हो सकते और वगैरह, वह भयानक है, क्योंकि यह सब उस क्षमता से संबंधित है जो उनके शरीर को वजन कम करने, मधुमेह को नियंत्रित करने या यहाँ तक कि ऊर्जा प्राप्त करने में होती है। मैं ऐंठन के कारणों और उनके समाधान को संक्षेप में समझाऊंगा, क्योंकि केवल समस्या बताना बिना समाधान के अधूरा है। तो मैं ब्लैक बोर्ड पर जाता हूं समझने के लिए कि ऐंठन का कारण क्या है। खोजने पर बहुत उत्साह हुआ, क्योंकि जब हमने इसे पाया, नेचुरल स्लिम सिस्टम के कई सदस्य हमारे पास प्यूर्टो रिको यूएसए में नेचुरल स्लिम है, मैक्सिको, पनामा, जल्द कोस्टा रिका, कोलंबिया और अन्य जगहों पर नेचुरल स्लिम में हमें बहुत सारे लोग मिलते हैं जो मुझसे कहते हैं, सुनो लेकिन मुझे ऐंठन हो गई, रात में कुछ ऐंठनें हुई, यह भयानक है और मुझे परेशान करता है, और हमने पता लगाया कि यह क्या था। एक बार जब हमने इसे खोजा तो समाधान लागू किया, पाया कि ऐंठन दूर होते हैं, तेजी से वजन कम होता है और मधुमेह रोगी अपने मधुमेह को कम इंसुलिन के साथ बेहतर नियंत्रित करते हैं। इसलिए यह साझा करने के लिए महत्वपूर्ण है। मैं आपको यह दिखाने के लिए एक पल के लिए ब्लैक बोर्ड पर जा रहा हूं कि यह वास्तव में किस बारे में है। कृपया ध्यान दीजिए, देखिए, हम बहुत ही अच्छे से देखेंगे कि आखिर ऐंठन क्या होती है, यानी कि ऐंठन मांसपेशियों में होती है। एक मांसपेशी, अगर एक मांसपेशी वास्तव में ऐसी है तो उस मांसपेशी में कुछ विशेष फाइबर होते हैं और जब वे फाइबर एक इलेक्ट्रिक इंपल्स नर्वस सिस्टम से एक विशिष्ट इंपल्स प्राप्त करते हैं तो वे सिकुड़ जाते हैं। इसका मतलब है कि यह मांसपेशी जो इतनी लंबी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो जब यह सिकुड़ती है तो यह ऐसा कर सकती है और अधिक छोटी हो जाती है, वही क्रैम्प है। ऐंठन के क्षण में, क्योंकि वास्तव में यह मांसपेशी इस तरह से संकुचित होती है, लेकिन यह संकुचित होती है और इसे फिर से आराम करने की क्षमता नहीं होती। यहाँ यह आराम में होगा और यहाँ यह संकुचन में होगा।
एक ऐंठन एक मांसपेशी होती है जो असामान्य रूप से संकुचन में रह जाती है और आराम नहीं कर सकती, वह एक ऐंठन है। तो हम में से एक चीज़ जो हमने खोजी है वह यह है कि जो लोग क्रैम्प का अनुभव करते हैं वे वजन कम करने में भी कठिनाई महसूस करते हैं और उन्हें अपनी डायबिटीज़ को इतने इंसुलिन, मेटफॉर्मिन या दवाओं की आवश्यकता के बिना नियंत्रित करने में भी कठिनाई होती है। इसका मतलब है कि हमने देखा कि एक महत्वपूर्ण संबंध है, उनका उच्च दबाव के विषय से भी बहुत गहरा संबंध है। लेकिन ऐंठन, ऐंठन का कुछ विशेष मतलब होता है, ऐंठन का मतलब होता है। जो हमने खोजा वह यह है, और यह वैज्ञानिक साहित्य में स्पष्ट रूप से उल्लिखित है। जिस तरह से शरीर को बहुत सोच समझकर डिजाइन किया गया है, कोशिकाएं वैसी ही हैं, केंद्र में माइटोकॉन्ड्रिया है जो ऊर्जा उत्पादन का मुख्य क्षेत्र है, और कोशिकाओं के अंदर हमेशा पोटेशियम होगा जो एक महत्वपूर्ण तत्व है। कोशिकाएं स्वस्थ होने पर पोटेशियम से भरी होती हैं। जब कोई व्यक्ति बीमार होता है तो उस समय कोशिकाओं के अंदर पोटेशियम की मात्रा कम हो जाती है। हमारे शरीर का लगभग अट्ठानवे परसेंट पोटेशियम कोशिकाओं के अंदर स्थित होता है, जबकि केवल दो परसेंट पोटेशियम बाहरी हिस्सों में मौजूद होता है। अब कोशिका के बाहर जिस तरह से दिव्य डिजाइन है, बाहर जो होने वाला है वह है बहुत सोडियम, नमक, sodium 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 sodium. वास्तव में सोडियम कोशिका के अंदर बिल्कुल नहीं होता है और पोटेशियम वास्तव में कोशिका के बाहर बिल्कुल नहीं होता है। जब किसी रोगी के खून में पोटेशियम का स्तर अधिक होता है तो डॉक्टरों का चिंतित होना सही है, क्योंकि खून में पोटेशियम का थोड़ा अधिक होना इस बात का संकेत है कि कोई कोशिका टूट गई है, नष्ट हो गई है और पोटेशियम बाहर निकल गया है। अगर पोटेशियम बच निकलता है, जैसे कि ये एक कैंसर रोगी के साथ होता है, एक जलने के रोगी के साथ, किसी के साथ जिसकी बहुत खून खोने वाली सर्जरी हुई हो, तो इसका मतलब है कि कोशिका विनाश हो रहा है। तो मूल रूप से पोटेशियम जहां इसे होना चाहिए, हम यहाँ इस कोशिका को ठीक करने जा रहे हैं। पोटेशियम जहां इसे होना चाहिए वह यहाँ के अंदर है, यहाँ के भीतर, और सोडियम बाहर है, है ना? और वह कहें तो दैवीय क्रम है जैसे चीज़ें होनी चाहिए। जब स्वास्थ्य ऐसा हो तो अट्ठानवे परसेंट पोटेशियम अंदर होता है, थोड़ा बाहर पोटेशियम लगभग नहीं दो परसेंट और बाकी बाहर सोडियम है। तो स्वास्थ्य के लिहाज से यानी कि सोडियम और पोटेशियम विपरीत हैं। वे कहें तो भगवान और शैतान की तरह हैं। नमक शरीर में तरल रखता है और पोटेशियम एक अत्यंत प्रभावी मूत्रवर्धक है, इसलिए दोनों का कार्य पूरी तरह से अलग है। पोटेशियम कोशिकाओं के अंदर रहता है जहां उसे होना चाहिए और सोडियम बाहर रहता है। जब किसी व्यक्ति को ऐंठन होती है तो क्या होता है? क्या वास्तव में जो हो रहा वह यह है कि यह नियंत्रण से बाहर हो गया है? क्योंकि यह नियंत्रण से बाहर क्यों होता है, मैं आपको विस्तार से बताता हूं कि क्या खोजा गया है। इस विशेष कोशिका को पोटेशियम को अंदर सुरक्षित रखने के लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण तंत्र की आवश्यकता होती है जो यहाँ है और जो कोशिका की दीवार में स्थित है, जिसे सोडियम पोटेशियम पंप कहा जाता है। मैं इसे यहाँ रखूंगा, सोडियम पोटेशियम पंप।
यह बम जो यहाँ है वह एक तंत्र है जिसमें कोशिका होती है, जिसका कार्य यह है कि अगर कोई नमक यहाँ के अंदर चला जाता है तो बम उसे बाहर निकाल देता है और जो पोटेशियम आप खाते हैं, मान लीजिए सब्जियाँ हो, सलाद जो भी हो, बम उसे अंदर ले जाता है। इसका मतलब है कि उस पंप का मुख्य कार्य संतुलन बनाए रखना है ताकि कोशिका के अंदर पोटेशियम हो और कोशिका के बाहर सोडियम हो। अब जब कोई व्यक्ति सब्जियों सलादों में कमी वाले आहार का पालन करता है जो कि पोटेशियम के मुख्य स्रोत हैं, तो क्या होता है? यह वास्तव में विचारणीय है। पोटेशियम मांस में, चीज़ में, अंडे में या प्रोटीन में ज़्यादा नहीं होता है। पोटेशियम मुख्य रूप से सब्जियों और सलाद में पाया जाता है, इसे फल भी रखते हैं। वज़न कम करने के लिए हम खुद को बहुत अधिक फल की सलाह देते हैं क्योंकि फल आमतौर पर फ्रुक्टोज में बहुत अधिक होते हैं और यह आपको वज़न कम करने नहीं देगा। उदाहरण के लिए मेटाबॉलिज्म की शक्ति या डायबिटीज़ सिन प्रॉब्लम्स पुस्तक में जाने से डायबिटीज़ नियंत्रित हो सकता है। सुझाव है कि इस्तेमाल किया जाने वाला फल कम उष्णकटिबंधीय हो, जैसे स्ट्रॉबेरी, सेब, जो फ्रुक्टोज में कम होते हैं। वजन कम करने या डायबिटीज़ नियंत्रित करने के लिए फ्रुक्टोज का सेवन कम करना ज़रूरी है, जो फलों की प्राकृतिक चीनी है। सब्जियां आमतौर पर कम फ्रुक्टोज होती हैं, इसलिए वजन घटाने में सहायक हैं। फल उतने मददगार नहीं क्योंकि इसमें फ्रुक्टोज अधिक होता है। मुद्दा यह है कि संतुलन बने रहे और ऐंठन न हो, पर्याप्त पोटेशियम ज़रूरी है। जब अंदर पर्याप्त पोटेशियम नहीं होता है, मान लीजिए कि पोटेशियम कम हो जाता है क्योंकि व्यक्ति पोटेशियम का सेवन नहीं करता है या क्योंकि वह बहुत व्यायाम करता है, क्योंकि आप व्यायाम करते हैं और पोटेशियम खो देते हैं तो नमक अंदर चला जाता है। जब नमक अंदर चला जाता है तो कोशिका सूज जाती है और पानी से फूल जाती है, क्योंकि नमक के साथ पानी आता है, सोडियम पानी को खींचता है और जब वह कोशिका सूज जाती है तो यही मांसपेशी के साथ हो रहा है। मूल रूप से एक मांसपेशी इसलिए फंस जाती है क्योंकि उसके अंदर पर्याप्त पोटेशियम नहीं होता है और पर्याप्त मैग्नीशियम भी नहीं होता है। मैग्नीशियम सोडियम पोटेशियम पंप को चलाने वाला खनिज है। इसका मतलब ऐंठन को कंट्रोल करना है। मैजिक मैग जैसे मैग्नीशियम साइट्रेट का उपयोग करें जो पंप को सक्रिय करता है। यह आपके भोजन और सलाद में पोटेशियम के प्रवेश को सक्षम बनाता है। मैग्नीशियम के बिना पोटेशियम प्रवेश नहीं करेगा क्योंकि पंप सक्रिय नहीं होता। पोटेशियम कैप्सूल के साथ सप्लीमेंट करना संभव है। हम पोटेशियम सिट्रेट का उपयोग करते हैं क्योंकि यह अधिक अवशोषित होता है, क्लिनिकल अध्ययनों में अच्छा प्रदर्शन करता है और शरीर के लिए कैसे काम करता है। पोटेशियम सिट्रेट के कई प्रकार हैं जैसे ग्लूकोनेट, सल्फेट और अन्य, लेकिन बायोडिस्पोनिबिलिटी और मेटाबॉलिक प्रभाव के दृष्टिकोण से सबसे तेजी से काम करने वाला पोटेशियम सिट्रेट है।
क्या हो रहा है? उदाहरण के लिए जब कोई नेचुरल स्लिम में वजन कम करता है और ऐंठन की शिकायत करते हैं, हम जानते हैं कि पोटेशियम मैग्नीशियम कम है। मूल रूप से मैग्नीशियम पोटेशियम से सब ठीक होता है, पोटेशियम अंदर जाता है, नमक बाहर निकलता है, ऐंठन चली जाती है और वजन भी कम होता है। और ये बता रहा हूं क्योंकि सच्चाई जीतती है।